हेलो दोस्तों, welcome to Shashank Vishwakarma academy. तो जैसे कि आप लोग को पता ही चल गया है कि CSJMU में आग लगी थी कल। तो ये घटना कैसे हुई और क्या-क्या दिक्कतें हुई और प्लस कौन सी पुस्तकें जली हैं, ठीक है, जो आंसर की थी वो, और प्लस कितना कुछ नुकसान हुआ, इस वीडियो में हम लोग इसकी जानकारी लेंगे, ठीक है। तो देखिए, जैसे कि बता दें कि विश्वविद्यालय के मूल्यांकन, जहाँ पर मूल्यांकन हो रहा था वहाँ पे आग लगी थी, उत्तर पुस्तिकाएं जली हैं, ठीक है। तो उत्तर पुस्तिकाएं कल ही बता दिया था कि उत्तर पुस्तिकाएं जल गई हैं। और क्या-क्या है इस वीडियो में वो देखते हैं। देखिए, सबसे पहले कि छः दमकलों ने दो घंटे में पाया काबू, मतलब समझ रहे दो घंटे का मतलब है बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ होगा। और इसमें दिया गया है कि आग का कारण अभी पता नहीं चल सका है, नुकसान कितना है और क्या है वजह, इसकी जांच के लिए एक कमेटी गठित कर दी गई है, ठीक है। और कितने दिन में वो अभी आ, मतलब कि बताएगी कि कैसे क्या हुआ, कितना नुकसान हुआ, किस वजह से हुआ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तीन दिन बाद हम लोग को पता चल जाएंगी। अब देखिए, इस पे दिया गया है छत्रपति साहू जी महाराज जो विवि के मूल्यांकन भवन में सोमवार सुबह आग लगी। आग से भवन में रखी हुई पुरानी, देखिए यहाँ पे दे दिया गया पुरानी और खाली उत्तर पुस्तिकाएं जो थी, जरूरी बिल्स आदि पूरी तरह से जल गए हैं, ठीक है। तो अभी ज़्यादा वैसे घबराने वाली बात नहीं है, आंसर अभी आप लोग के जो थी वो सब सेफ है। तो इस पर खाली क्या है कि जो पुरानी पुस्तक पुस्त जो उत्तर पुस्तिका थी वो जली है, खाली उत्तर पुस्तिकाएं थी वो हैं, और जो ज़रूरी बिल्स थे वो जले हैं, ठीक है। सूचना के आधे घंटे बाद पहुंची दमकल की छः गाड़ियों ने दो घंटे की मशक्कत मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया। आग और नुकसान की जांच के लिए विवि प्रशासन ने पाँच पाँच सदस्यीय टीम का गठन किया है। विवि में मूल्यांकन भवन में प्रश्न पत्र व उत्तर पुस्तिकाएं रखने के साथ परीक्षा से जुड़े अन्य जरूरी दस्तावेज रखे रहते हैं। सोमवार सुबह दस बजे भवन की पहली आ, की पहली मंजिल में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई है, ठीक है। धुआं व लपटें उठने लगी तो सायरन बजने लगा। सायरन बजने के बाद ही कर्मचारी हरकत में आए और भवन में रखे फायर उपकरणों से आग बुझाने की कोशिश की। इसके बाद दमकल वाहनों किसने आग पर काबू पाया। आग लगने के कारण अभी पता नहीं चला है, ठीक है। बट ये देखिए ऊपर दे दे रहा है कि शॉर्ट सर्किट, बट अभी कुछ क्लियर नहीं है क्या कैसे हुआ है। आप देखिए जो हाल ही में चेक हुई जो हाल ही में चेक हुई हैं कॉपियाँ वो सुरक्षित हैं, ठीक है। इस पे देखिए दिया गया है मूल्यांकन भवन में हाल ही में चेक हुई कॉपियाँ हैं, नहीं रखी गई थी। ये कॉपियाँ कोडिंग रूम में रखी गई थी, वहाँ तक आग नहीं पहुँची है। वहीं पिछले दो साल से कॉपियों को जांच से पहले कंप्यूटर पर स्कैन कर लिया जाता है। सभी कॉपियों का डिजिटल से मूल्यांकन होता है, ठीक है। और फिर इसके बाद दिया गया खिड़की तो तोड़कर अंदर घुसे कर्म दमकल कर्मचारी, क्योंकि काफ़ी आग लग चुकी थी। तो इस पर है कि आग लगने के बाद पूरे भवन में काला धुआं छा गया था। इसकी वजह से दमकल कर्मियों को आग अंदर घुसने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। दमकल कर्मी ऑक्सीजन ऑक्सीजन किट पहनकर अंदर घुसे और आग पर काबू पाया। कुछ दमकल जो कर्मी थे पीछे के रास्ते खिड़की तोड़कर अंदर घुसे, ठीक है। फिर इसके बाद दिया गया, देखो दो घंटे तक धधकती रही आग, दो घंटे तक इसकी आग लगी थी इस पर, तो काफ़ी टाइम लग गया था इसको बुझाने में। और फिर लास्ट में दिया गया ये तीन दिन में रिपोर्ट, जो बताया कि रिपोर्ट एक कमेटी बनाई गई है, इसकी पूरी जांच पड़ताल करेगी कि कैसे इस पे आग लगी और क्या-क्या कितना नुकसान हुआ, वो पूरी डिटेल इस पे बताएगी कमेटी। तो देखिए इस पे दिया गया मूल्यांकन भवन के प्रथम तल पे लगी आग, ये हटाई है। इससे फिर दिया गया है पूर्व में हो चुकी परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों की ऑफिस प्रतियां जलकर राख हो गई हैं। बीएससी नर्सिंग के छात्रों की परीक्षा यूआईईटी के ने में कराई गई। पाँच सदस्यीय कमेटी जो जांच कमेटी है तीन दिन में अपनी रिपोर्ट देगी, ठीक है। प्रोफेसर सुधांशु पांड्या परीक्षक नियंत्रक। तो इन्होंने ये बताया कि जो कमेटी बनाई गई है वो तीन दिन में अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी, जिसमें कैसे आग लगी और क्या-क्या नुकसान हुआ इसके बारे में वो अपनी जानकारी देंगे, ठीक है। तो काफ़ी देखिए नुकसान तो हुआ ही है और ये मान के चलिए तीसरी आग होगी जल्दी जल्दी। अभी इसके कुछ दिन पहले आ, मेरे ख्याल से एक महीना पहले ट्रक भी जला था, ये CSJMU के पास ही जल गया था वो भी, हाँ। और फिर इसके बाद दूसरी पहली वाली जो सबसे बड़ी जो आग लगी थी ये मार्केट जब जली थी, बांस मंडी वाले, बांस मंडी के जो कपड़ा मार्केट थी वो जली, सबसे बड़ी आग मानी जा रही है वो। कितने सेवेंटी टू आवर लगे थे उसको बुझाने में, ठीक है। तो काफ़ी थोड़ा सा बच के रहना पड़ रहा है क्योंकि गर्मी भी काफ़ी है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए और ठीक है। चलिए इतनी रखते हैं वीडियो को, और जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी वो आप लोग को मिलती रहेगी, ठीक। धन्यवाद।